Hi friends, good morning, welcome to ixamBee. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for your examination. तो शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है 27 एंड 28 नवंबर 2022। So as you all know, ये वीकेंड का Current Affairs है एंड इसमें न्यूज़ बहुत ही कम रहता है, but still you know there are few news, so it would be a short lecture, be with me till the end. But शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूँ कि आप इसके pdf को डाउनलोड करो, आप Beepedia के डाउनलोड करो। अभी देखो Beepedia का मैं आपको एक बात बता दूँ, अभी जो ibps PO Mains हुआ था उसमें 100% of the question were covered in Beepedia. So can you imagine 100% from one, just one source? So this is one of the best source that is available in country. ठीक है, तो आप हमारे वेबसाइट से Beepedia को डाउनलोड करना ना भूलो, so that you can revise it. So बढ़ते हैं आगे हमारे फर्स्ट पीस ऑफ न्यूज के तरफ में, वो है हाउसिंग प्लान। तो देखो ये जो न्यूज है ना, ये एक प्रोबेबल न्यूज है and this is about Pradhan Mantri Awas Yojana, right, जो कि 20 नवंबर 2016 में लॉन्च हुआ था विथ इफेक्ट फ्रॉम 1 अप्रैल 2016। और जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि 2024 तक देश में सबके पास अपना घर रहे, मतलब हाउसिंग फॉर ऑल, ये था इसका थीम। ठीक है, तो अब इसमें क्या दिक्कत आया, अब इसमें जो आया है रूरल जो हाउसिंग है, मतलब प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ये जो ग्रामीण वाला है इसमें अभी 28,000 करोड़ का बूस्टर इन्फ्यूजन की जरूरत है इस साल में। उसके पीछे का वजह क्या है, पीछे का वजह ये है कि अगर हमको 2024 तक एज ए नेशन इस ये हाउसिंग फॉर ऑल वाले चीज को सक्सेसफुली देखना है, then you know we would need this amount. Reason, अब सोर्सेस के हिसाब से 29.5 million rural houses scheduled to be completed by March 24. Around 20.6 million has already been constructed. अब 8.9 मिलियन हाउस अभी बनाना बाकी है टिल 2024। ठीक है, मतलब 20.6 मिलियन तो हो ही गया है, ये 29.5 था इनिशियल टारगेट, तभी 16 में लॉन्च हुआ था। अब कितना बनाना है, 8.9 मिलियन हाउसेस बस बनाना है, काम खत्म हो जाएगा। लेकिन अभी चैलेंजेस ये है, बिकॉज ऑफ कोविड थोड़ा स्लो डाउन आया था, उसके बाद you know the finance mobilisation नहीं हो पाया अच्छे से, तो बहुत सारे फैक्टर्स की वजह से ये थोड़ा स्लो डाउन हो गया है। And that is why there is high chance that there would be a बूस्टर। तो देखो ये न्यूज क्यों आ रहा है, एक चीज आप समझो, मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था, अभी बजट कंसल्टेशन शुरू हो गया है, राइट। मतलब हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है ये देश में अलग-अलग डिपार्टमेंट, अलग-अलग ऑफिसर्स से मिलेंगी, है ना। She will discuss about the, मतलब वो एक बजट का ब्लूप्रिंट तैयार कर रही है सबके साथ मिलके, सबके साथ वो मिल रही है, बाकी सब स्टेक होल्डर उनसे मिल रहे हैं। तो ऐसा न्यूज अभी आते रहेगा, मैंने उस दिन भी बताया था, मैं आज भी आपको बता रहा हूँ। बट ये फाइनल अमाउंट क्या होगा ये तो हमको बजट में पता चलेगा, लेकिन इस बीच जो एग्जाम है अगर आपको लिखना पड़े, है ना, तो ये लिखने के लिए सबसे बेटर कंटेंट है। मतलब, uh, if you have to write descriptive तो इससे बेटर कंटेंट आपको मिल नहीं सकता। मतलब ये बहुत ही सही कंटेंट है कि हमारा टारगेट अप्रोक्सीमेट कितना था, कितना कंप्लीट हुआ अभी तक, कितना बचा हुआ है, राइट, कितने पैसों की जरूरत है, कैसे। जैसे आपको याद होगा मनरेगा के लिए मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर से कितना रुपया मांगा है, पच्चीस हजार crore, right. I hope you remember that news. वो भी कुछ, आ, एक महीने के अंदर में ही न्यूज आया था। तो ऐसे गवर्नमेंट स्कीम्स को लेके कुछ ना कुछ न्यूज आपके लिए आते रहेंगे। तो अगर हम एफ वाई ट्वेंटी थ्री की बात करें, the government has target to complete the five point three million houses. मतलब सेकेंड लास्ट साल में गवर्नमेंट 8.9 मिलियन से 5.3 मिलियन हाउसेस को कंप्लीट करना चाहती है। इन एफ वाई ट्वेंटी टू, मतलब जो चल रहा है अभी, the official data shows that the center targeted to build around 6.51 million houses, rural houses, of which 4.3 million got completed within that financial year. 4.3 million. अच्छा, I am very sorry, मैंने इसको करंट ईयर बताया नहीं, ये है पिछला वाला फाइनेंशियल ईयर जो कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को खत्म हो गया। टारगेट था 6.1 मिलियन का, लेकिन अचीव ओनली 4.3 मिलियन। तो यहाँ वाला जो लैग है वो लैग भी इसी साल पूरा कर लेना है, क्योंकि अभी टाइम नहीं बचा हुआ है, राइट। तो बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट न्यूज पे, वो है NARCL transfer case. तो देखो जैसे NARCL आपको पता होगा, इसका और एक नाम है बैड बैंक। तो ये बेसिकली है क्या, ये एनपीए को टेक ओवर कर लेती है, है ना। बैंक के पास जो एनपीए होता है वो एनपीए को टेक ओवर कर लेती है। तो एक सच ऐसा देश में हुआ है, बट अभी क्या है, lender awaits government guarantee for security receipt. तो आपको याद होगा NARCL जो भी एसेट्स को टेक ओवर कर लेगी उसके अगेंस्ट में government of India security receipt issue करेगा, राइट। मतलब गवर्नमेंट गारंटीड है ये। सो न्यूज है, while NARCL is working on about a dozen cases, lenders are looking to the government to provide guarantee for security receipt for the first straight asset. कौन है? जेपी इंफ्राटेक। ये तो हम पहले भी देख चुके हैं कि जेपी इंफ्राटेक का पहला आया था, राइट। NARCL ने अब तक, आ, प्रोबेबली पंद्रह ऐसे बड़े जो एनपीए हैं वो वो उन्होंने टेक ओवर कर लिया है। एंड प्रोबेबली ये जेपी इंफ्राटेक का जो पहला है केस वो सॉल्व करने वाले हैं। The NSC, NARCL offered just more than 3500 crore for debt over 9200 crore. मतलब 9200 करोड़ सब बैंकों में इनका बकाया है, वहाँ NARCL उनको 3500 करोड़ का डेट ऑफर किया है, राइट। अब गवर्नमेंट क्यों है, अब ये चीज आपको पता होगा कि NARCL are backed by the government guarantee for SR issued by it, security receipt issued by it. This puts the ARC at an advantage over other bidders. तो NARCL, क्योंकि और भी बिडर्स होंगे, है ना, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज होंगे जो आके बिड करती हैं, बैंक के खुद के ARCs भी है, राइट। फॉर एग्जांपल HDFC का है, कोटक का है, तो बैंक के खुद के पास भी ARC है। तो यहाँ पे जो NARCL है ना, बाकी सब ARC से इसको एडवांटेज पोजीशन पे इसलिए रखता है because they offer bank guarantee. Any party interested in making a competitive offer has to pay in cash. तो आई होप ये समझ में आ गया। मतलब NARCL सीधा सीधा कैश पे नहीं करेगा, राइट। वो क्या करेगा, 3500 करोड़ का सिक्योरिटी रिसिप्ट दे देगा, लेकिन जो दूसरे पार्टी है उनको ये पैसा जो है 3500 करोड़ ये कैश के फॉर्म में ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये डिफरेंस है, आई होप ये क्लियर। देखो कैश के फॉर्म में देना पड़ेगा, इसका मतलब ये नहीं कि ये सच में कैश देंगे, मतलब वो अमाउंट इमीडिएट ट्रांसफर होना चाहिए इन दी फॉर्म ऑफ, वो तो डिजिटल ट्रांसफर ही होगा ना, 3500 करोड़ कोई तो बैग में भर के लेके जाएगा नहीं, सो कैश का मतलब वो है। लेकिन एआरसी यहाँ पे कोई ट्रांसफर नहीं करेगा, एआरसी सीधा सीधा एक छोटा सा पेज जिसको सिक्योरिटी रिसिप्ट बोलते हैं 3500 करोड़ का वो दे देगा। ये जो सिक्योरिटी रिसिप्ट है ये NARCL नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशू करेगा, ठीक है। तो मतलब दिस इज सोवरेन बैक्ड। तो ये है डिफरेंस एक नॉर्मल एआरसी में एंड NARCL में। आई होप ये आपको क्लियर हो गया है। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज पे, जो ट्वेंटी सिक्स जैन 2023 को Republic Day Parade होगा, उसमें इजिप्ट के प्रेसिडेंट अल सिसी इनको इनवाइट किया गया है, ठीक है। अब्देल फतेह अल सिसी, ये नाम आपको याद रखना है, ठीक है। इजिप्ट से जुड़ा हुआ और क्या क्या न्यूज है? इजिप्ट से जुड़ा हुआ सबसे बड़ा न्यूज इस साल का है, इजिप्ट में COP 27 कंप्लीट हुआ है एंड उसके रिगार्डिंग आई होप आपको सब न्यूज अब तक याद हो चुका है। बढ़ते हैं आगे, अब कुछ वन लाइनर पे, वो है AUSTRA Hind. तो देखो ये this is the first exercise between Australian and the Indian army, ठीक है। मतलब Australian army and Indian army तो और भी बहुत सारे एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन दिस इज न्यू एक्सरसाइज, ठीक है, AUSTRA Hind 2022। ये कहाँ पे होगा? राजस्थान में होगा, फ्रॉम नवंबर 28 टू दिसंबर 11। तो ये भी आपको ध्यान देना है। EOS 6, अभी ये EOS 6 क्या है? ये इसरो का एक नया सैटेलाइट जो अभी इसरो ने वीकेंड पे लॉन्च किया है। So this is the third generation Indian satellite for monitoring the ocean, formally named as Earth Observation Satellite 6। अब नाम क्या है?
Oceansat-3, ये नाम आपको याद रख लेना है। एनिमल क्वारंटाइन सर्टिफिकेशन सर्विस, ये डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री ने एनिमल क्वारंटाइन सर्टिफिकेशन सर्विस कहाँ पे शुरू किया है? बेंगलुरु में शुरू किया है। तो ये सारा नाम आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे हमारे लास्ट न्यूज के तरफ, वो है मुक्त भारत टीबी मुक्त कैंपेन, जिसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है एक अर्जुन अवार्डी, ठीक है, पद्मश्री, खेल रत्न, सभी चीज इनको मिला है, डॉक्टर एच सी दीपा मलिक, ठीक है। तो ये आप नाम आपको याद रखना है। उसके बाद national award for green, for e governance, e panchayat mission mode project, e Gram Swaraj and audit online for Ministry of Panchayat Raj has won the gold award under the category excellence in government process reengineering for digital transformation of the national award for e governance. इनको ये अवार्ड मिला है, तो ये आपको ध्यान देना है। With this, we are done for the day. Let's meet tomorrow morning once again. Till then, unfold your potential and all the best for all the exam that you are preparing. So prepare 50% faster with ixamBee.